Hello everyone, welcome to the class. आज हम करेंगे कंपैरेटिव अकाउंट ऑफ स्टमक। पिछली क्लास में हमने ईसोफेगस और फेरिंग्स किया था। स्टमक मैंने इसीलिए भी अलग लिया ताकि तुम थोड़ा आपस में इनको कंफ्यूज ना कर दो, ठीक है। Okay, now you know that stomach जो है बॉडी का सबसे एलिमेंट्री कैनाल का डायलेटेड, यानी कि सपोज जैसे ये एलिमेंट्री कैनाल है और जो हिस्सा सबसे ज़्यादा डायलेटेड है that dilated part is stomach, ठीक है। ये एक highly distensible you can say part है एलिमेंट्री कैनाल का। और अगर हम देखें कि स्टमक जो है, जैसे कि ये मैंने बताया डिस्टेंसिबल है या एक ये पाउच लाइक ऑर्गन है एलिमेंट्री कैनाल में, तो इसका फंक्शन क्या है? फर्स्ट, पहला फंक्शन इसका है स्टोरेज ऑफ फूड, यानी कि ये बॉडी में कुछ देर के लिए फूड स्टोर करके रखता है। उसके बाद क्या होता है, स्टोरेज के बाद stomach, you know it has you know glandular cells, these glandular cells they release digestive juices, यानी कि बायोकेमिकल एक्शन जो है फूड का वो, वो स्टमक में भी होता है, यानी कि it is you know a site for digestion of food as well, ठीक है। यानी कि स्टमक के दो दो इम्पॉर्टेंट फंक्शन है, storage and digestion of food, ठीक है। अगर आप देखोगे यूजुअली हम जब स्टमक ड्रॉ करते हैं, जैसे ये इसोफेगस है और इस तरह जो हम स्टमक ड्रॉ करते हैं, राइट। तो अगर हम देख इसकी जो स्टमक की शेप है, ये तो मैंने एक मैन के अंदर एक नॉर्म रूटीन में जो डायग्राम बनाते हैं, अगर हम देख वैसे हम देखेंगे जो स्टमक की शेप है वो बॉडी की शेप के हिसाब से होती है, ठीक है। जैसे ये मतलब एलोंगेटेड इस तरह ट्यूब, जिस सिंपल ट्यूबुलर भी स्ट्रेट ट्यूब लाइक भी होती है, इस तरह से एलोंगेटेड स्पिंडल स्पिंडल शेप भी होती है, या you can say J shape भी होती है स्टमक की शेप, या और it could be V shaped, ठीक है। तो इस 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 तरह स्टम जो स्टमक की शेप है वो वेरी करती है, अलग अलग तरह की होती है अलग अलग इंडिविजुअल्स में, ठीक है। बट जैसे ये मैंने डायग्राम बनाया, ये क्या है, ईसोफेगस है। सो स्टमक का वो पार्ट जो ईसोफेगस के साथ कनेक्टेड होता है, यानी कि this part this part is known as the cardiac part और कार्डियक स्टमक। स्टमक का वो हिस्सा जो कि ये क्या है, डिओडिनम या स्मॉल इंटेस्टाइन। स्टमक का वो हिस्सा जो डिओडिनम के साथ जुड़ा हुआ हो उसे हम कहते हैं पाइलोरिक स्टमक।
और बाकी जो हिस्सा होता है उसे हम कहते हैं बॉडी ऑफ स्टमक, ठीक है। और पाइलोरिक स्टमक और डिओडिनम के बीच में एक वेल्व होती है जिसको हम कहते हैं पाइलोरिक वेल्व। ये पाइलोरिक वेल्व जो है स्टमक के कंटेंट्स को बिना ओपन हुए डिओडिनम में आने नहीं देती, ठीक है। इस तरह स्टमक के ये डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। अगर हम ज़्यादातर verteberates में आप देखोगे स्टमक जो है वो ट्विस्टेड है। इनिशियली क्या था, ये इस तरह से एक you can say distended structure था, बट जैसे जैसे इसकी एलिमेंट्री कैनाल की लेंथ इंक्रीज होती गई, एलिमेंट्री कैनाल जो है फोल्ड होती गई और कॉइल्ड होती गई। तो इसी तरह स्टमक भी जो है हायर एनिमल्स में ट्विस्टेड है। ट्विस्टेड यानी कि क्या होता है कि ये जो पार्ट है ये इस तरह से राइट साइड में ट्विस्ट हो जाता है, as a result of which जो कार्डियक स्टमक है, जैसे ट्विस्ट हो गया हिस्सा तो इस तरह की शेप हो गई ना, जैसे मैंने कि पहले ड्रॉ कर रखी थी, तो ये जो कार्डियक पार्ट है ये लेफ्ट साइड में आ जाता है और जो पाइलोरिक पार्ट है वो राइट साइड में आ जाता है। तो जो अपर वाला कर्वेचर है इसको कहेंगे, जो वेंट्रल साइड है वो लेसर कर्वेचर है, लेसर कर्वेचर की तरफ आ जाती है, जो डोर्सल साइड है वो जो है ग्रेटर कर्वेचर फॉर्म करती है, ठीक है। Because of the twisting of alimentary canal lesser curvature की तरफ पाइलोरिक स्टमक बनाती है और ग्रेटर कर्वेचर यानी जो डोर्सल साइड है वो कार्डियक स्टमक वाला पोर्शन बनाती है। और इनफैक्ट जो ज़्यादा ग्रेटर कर्वेचर है वहाँ पर बॉडी पार्ट होता है एक तरह से, body of the stomach. Okay, now this was just a general introduction. अब हम कंपैरेटिव अकाउंट देखते हैं। सबसे पहले आप ये देखो, ये क्या है, साइक्लोस्टोम, ठीक है। साइक्लोस्टोम में आप देखो एलिमेंट्री कैनाल जो है सिंपल एक जैसे यूनिफॉर्म डायमीटर की एक ट्यूब नहीं होती, तो इस तरह से है। तो अगर हम साइक्लोस्टोम में यूँ कहें कि कोई इम्परसेप्ट, कोई मतलब चेंज ही नहीं है, कोई एलिमेंट्री कैनाल में लग ही नहीं रहा कि कोई डिस्टेंडेड पार्ट है जिसे हम स्टमक कह सके। सो एक तरह से हम यूँ कहेंगे कि स्टमक जो है एक डिस्टिंक्ट हिस्सा है, है या नेग्लिजिबल डिमार्केशन है साइक्लोस्टोम में के स्टमक में, ठीक है। नेक्स्ट साइक्लोस्टोम के बाद क्या आता है, फिशेस, ठीक है। फिशेस में अगर आप देखोगे तो जो ट्रू स्टमक है फिशेस में भी सबसे पहले क्या आती है, इलास्मोब्रैंक्स, जो कि क्या है, कॉन्ड्रिक कॉन्ड्रिक्थाइज है। तो ट्रू स्टमक जो है सबसे पहले जो है वो इलास्मोब्रैंक्स में आया, ठीक है, अगर इसमें भी आप एलास्मोब्रैंक्स में भी अगर हम तुम्हें दिखाएँ तो ये जे शेप्ड है। ये देखो, ये जो शार्क है ये इलास्मोब्रैंक है। तो इसमें आप देखो स्टमक जो है जे शेप्ड है, ये अपर पार्ट क्या है, कार्डियक पार्ट है। ये जो है if you see cardiac part जो है वो ज़्यादा डेवलप्ड है, और नीचे की तरफ ये जो नैरो पार्ट है this is pyloric part. ठीक है, और if you see cardiac और पाइलोरिक के जंक्शन पे यहाँ पर, हालाँकि डायग्राम में नहीं दिखा रखा, एक तरह से यहाँ पर एक पाउच होता है इस एंड पे जिसको ब्लाइंड सैक बोलते हैं, we call it as blind sac. ठीक है, अब कार्डियक जिस तरह, क्योंकि ईसोफेगस में के अंदर जो है इस पेरिस्टालसिस के लिए बहुत सारे अंदर फोल्ड्स होते हैं, तो कार्डियक स्टमक के अंदर भी अगर हम इस तरह देखें तो there are you know folds on the cardiac stomach, whereas pyloric stomach का जो इनर सरफेस होता है वो कंपैरेटिवली विदाउट फोल्ड होता है, जैसा कि इंटेस्टाइन में होता है। तो ये चेंज जो है विद इन स्टमक होता है, यानी कि हाईली फोल्डेड वॉल से जो है स्मूथ वॉल में कन्वर्ट हो जाती है inner lining of the stomach in case of fishes. ठीक है, इसी तरह टीलियोस्ट यानी कि लंग फिशेस में हम देखें तो ये देखो, ये जो है गारपाइक है, गारपाइक में ये देखो ये जो पोर्शन है this is all stomach part. इसमें आप देखोगे कि वैरायटी ऑफ शेप्स हैं, एक सिंपल स्ट्रेट ट्यूब भी हो सकता है जैसे कि गारपाइक में, ठीक है, या फिर you know टीलियोस्ट में कई बार जो है वी शेप भी हो जाता है स्टमक में। और जैसे फॉर एग्जांपल जैसे लंग फिशेज है, ये आप देखो, ठीक है, इसमें क्या है, ये जो पार्ट है पूरा this is cardiac part, और ये छोटा सा पार्ट जो है this is pyloric part. Usually क्या होता है कि जब ये जो कार्डियक स्टमक एंड करता है वहाँ से जो है पाइलोरिक पार्ट अराइज करता है, बट यहाँ पर आप देखो कि कार्डियक स्टमक ख़त्म भी जो उसके पहले वाले हिस्से से ही पाइलोरिक पार्ट जो है वो शुरू हो गया, यानी कि लेसर कर्वेचर, बहुत ही कम कर्वेचर है दोनों के बीच में, यानी कि जो स्टमक है वो एक तरह से यहाँ पे you can say कि ब्लाइंड पाउच की, कार्डियक स्टमक का काफ़ी बड़ा हिस्सा जो है वो एक ब्लाइंड पाउच की तरह दिख रहा है in case of lung fishes. ठीक है, ये पॉलिप्टरस लंग फिश भी कौन सी है यहाँ पे, ये पॉलिप्टरस के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, now okay, after fishes, fishes के बाद क्या आता है, रेप्टाइल्स, राइट। रेप्टाइल्स में हम देखेंगे तो जैसे फॉर एग्जांपल ये देखो, I am sorry reptiles से पहले आएगा एम्फीबियंस, फिशेस के बाद जो है एम्फीबियंस। एम्फीबियंस में अगर हम स्टमक की बात करें तो ये आप देखो, ये जो है you can say this is frog, alimentary canal of frog. इसमें आप देखो स्टमक जो है जे शेप्ड है। Can you see this, this is you know oesophagus, और ये देखिए ये पूरा जो स्टमक है ये इस तरह से जो जे शेप्ड स्टमक है फ्रॉग के अंदर, ठीक है। और सेलेमेंडर में अगर मैं ये दिखाऊं, ये देखो सेलेमेंडर में यूरोडेल्स में स्टमक जो है स्ट्रेट ट्यूब लाइक स्टमक है, ठीक है ना। यानी कि within amphibian the shape of the stomach may vary from tube to J shape structure in frog, ठीक है। एंटीरियर कार्डियक रीजन देखो इसमें कितना वाइड है और पोस्टीरियर पाइलोरिक रीजन जो है काफ़ी नैरो है, और यहाँ पे जो फंडस रीजन है या बॉडी रीजन है वो एब्सेंट है। कार्डियक, पाइलोरिक और ये बीच वाले जिसको हमने बॉडी कहा था उसको फंडस रीजन भी कहते हैं, ये फंडस रीजन जो है ये फ्रॉग में एब्सेंट है, ठीक है। और अगर हम देखें तो यहाँ पे जो कार्डियक पार्ट है अगर हम उसका सेक्शन लें तो वहाँ पे सिक्स इस तरह से लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड्स होते हैं फ्रॉग के स्टमक में। और स्टमक में सभी एम्फी एम्फीबियंस में कि जितने भी स्टमक है they all are they all have digestive function, ठीक है। Okay, after stomach, after sorry frog comes reptiles, ठीक है। रेप्टाइल्स में अगर आप देखोगे, रेप्टाइल्स में क्या क्या आते हैं, स्नेक्स एंड लिजर्ड्स, और आते हैं क्रोकोडिलियंस या क्रोकोडाइल्स, ठीक है। ज़्यादातर अब आप देखो ये, ये देखो स्नेक का अगर आप स्टमक देखोगे तो स्पिंडल शेप्ड है। Can you see this is stomach of shape, this is sorry stomach of snake which is spindle shaped, ठीक है। अगर आप हम क्रोको क्रोकोडिलियंस में दिखाएं तो ये देखो क्रोकोडाइल का जो स्टमक है ये यहाँ पर जो एक जो हिस्सा दिखाई दे रहा है ना स्टमक का है, ये जो है एक तरह से अभी आगे बर्ड्स में दिखाऊंगी, बर्ड्स में जो स्टमक होता है वहाँ पर जो इसका एंटीरियर प्रोवेंट्रिकुलर होता है और उसका जो वेंट्रिकुलर रीजन है वो वो गिजर्ड लाइक होता है, ठीक है। गिजर्ड होती है जो कि क्रशिंग ऑफ फूड के काम आता है। तो सिमिलरली ये जो गिजर्ड लाइक एरिया है किसमें है, ये है क्रोकोडाइल्स में, जो कि बर्ड में भी दिखाई देता है, जो मैं आगे तुम्हें समझाऊंगी। तो इफ ये गिजर्ड एक मस्कुलर ऑर्गन है।
ठीक है। सो, uh, ये गिजर्ड यानी कि क्रोकोडाइल्स में भी gizzard like muscular organ present होता है, जैसे कि बर्ड में प्रेजेंट होता है, या फिर in case of snake it is spindle shaped. Correct. Now we come to the stomach of birds. Next after reptiles it is birds. Birds में आप देखो कि ईसोफेगस के बाद यहाँ पर क्या होता है, ईसोफेगस होता है, और ईसोफेगस के बाद जो दिस जो रीजन है नीचे ट्यूब लाइक रीजन है, that is proventriculus. ठीक है, प्रोवेंट्रिकुलस इफ यू सी, इसके अंदर एक केवल सिंपल जो ग्लैंडुलर लाइनिंग है, यानी कि it secrete certain digestive juices. So basically जो बर्ड्स का स्टमक है वो दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, proventriculus region which is the glandular region which secrete digestive juices, and posterior, this is anterior, posterior if you see you, you can call it as gizzard, you can call it as ventriculus also. ये जो रीजन है, this is the region which is responsible for grinding of the food. ठीक है, कई बार जो ग्रेन ईटिंग बर्ड्स हैं वो अपने साथ फूड में छोटे-छोटे पेबल्स, स्टोन्स भी ले जाती हैं, और वो स्टोन्स गिजर्ड रीजन में लाई करते हैं परमानेंटली, और जैसे ही ग्रेन वगैरह, अ, जो फूड खाती हैं तो पेबल्स और ग्रेन मिलके फूड की ग्राइंडिंग करते हैं, क्योंकि टीथ नहीं होते ना बर्ड्स में, इसीलिए जो grinding of food is carried out in the ventriculus और गिजर्ड रीजन। करेक्ट। और जो इंसेक्टिवोरस बर्ड्स हैं जो कि इंसेक्ट पर फीड करती हैं, इंसेक्टिवोरस बर्ड्स में इफ यू सी गिजर्ड की इंसेक्ट, इंसेक्ट्स को तो, अ, ग्राइंड करने की जरूरत नहीं, तो उनमें जो गिजर्ड है वो पुअरली डेवलप्ड होती है, नॉट वेल डेवलप्ड। ठीक है, because gizzard का मेन काम क्या है, टू क्रश द फूड। ठीक है, after birds comes stomach of mammals. अगर आप देखोगे जितनी, अ, डाइवर्सिटी मैमेलियन स्टमक में है, इतनी जो है और किसी भी क्लास में नहीं है। स्टमक आप देखोगे मैमल्स में ट्रांसवर्सली प्लेस्ड है, सिंपल जैसे मैंने दिखाया था डायग्राम में भी, जो स्टमक जो है एक तरह से ट्रांसवर्सली इस तरह से इस डायरेक्शन में प्लेस्ड होता है, ना कि स्ट्रेटली या longitudinally it is placed. If you see the shape of the stomach, you will find shape of the st-, in case of mammals it can be J shaped, जैसे भी मैंने ह्यूमन में ड्रॉ करी, it could be U shaped. ठीक है, स्टमक में यहाँ पर भी इस तरह से ये अपर रीजन जो कार्डियक है, then lower pyloric, this is fundus region. ठीक है, अपर कर्वेचर जो है लेसर है और लोअर साइड जो डोर्सल साइड है एलिमेंट्री कैनाल की, it has got greater curvature. ठीक है, अब जो है मंकीज और रोडेंट्स में अगर हम देखें, मैमल्स में, मंकीज एंड रोडेंट्स में। तो वहाँ पर कार्डियक स्टमक, जैसे ये कार्डियक स्टमक है और ये पाइलोरिक स्टमक है, तो कार्डियक और पाइलोरिक स्टमक के बीच में ना कंस्ट्रक्शन है, ये कार्डियक के पास, जैसे कि आवर ग्लास नहीं होता जिसमें रेत जो फिसल फिसल के एक चैम्बर से दूसरे चैम्बर में आती है, उसको आवर ग्लास बोलते हैं। तो मंकीज और रोडेंट्स के स्टमक के बीच में भी एक कंस्ट्रक्शन प्रेजेंट होती है जिसको हम आवर ग्लास स्टमक बोलते हैं। हालांकि मेरे पास डायग्राम नहीं है। And in general, in general जो हर्बीवोरस होती है, हर्बीवोरस एनिमल होते हैं, उनका स्टमक जो है होता है लार्जर होता है एज कंपेयर टू कार्निवोर्स। ठीक है, अब हम वेरिएशंस देखते हैं, अ, इसमें मैमेलियन स्टमक में। सबसे पहले हम देखते हैं मोनोट्रीम्स। मोनोट्रीम्स में क्या आते हैं? एग लेइंग मैमल्स आते हैं, जैसे कि duck bill platypus, spiny ant eater. ठीक है, उसमें अगर ये देखो मोनोट्रीम में आप देखोगे कि स्टमक जो है, can you see this stomach एक पाउच लाइक है। This in case of monotreme it is pouch like, और जो इनर लाइनिंग है म्यूकोजा की, if you see they do not have gastric glands, यानी कि मोनोट्रीम्स में गैस्ट्रिक ग्लैंड्स जो है वो एब्सेंट होती है, यानी कि स्टमक जो है केवल एक स्टोरेज बैग की तरह काम करता है और कुछ नहीं करता। So we can say that it is not a true stomach. ठीक है, और even if you see duck bill platypus में कार्डियक और पाइलोरिक पार्ट जो है फ्यूज हो जाते हैं। There is no distinction between cardiac and, uh, pyloric part in case of platypus. ठीक है, now after that, after monotremes, next type is stomach of marsupials. Marsupials में क्या आते हैं? कंगारू एंड ओपोजम वगैरह आते हैं, जिसमें कि मार्सुपियम होता है ना, आगे एक, एक, एक तरह से, आ, एक पाउच होता है जहाँ पे वो यंग वंस को रखते हैं, उनको मार्सुपियल्स करते हैं। मार्सुपियल्स में आप देखोगे, देखोगे if you see, ये देखो marsupial stomach, can you see? यहाँ पे आप देखो this is oesophagus, dark colour से करते हैं, ये क्या है? ईसोफेगस है, और ईसोफेगस के जस्ट पैरेलल ही ये कार्डियक स्टमक है। आ गया समझ में? तो यहाँ पर आप देखो कि cardiac stomach is placed behind oesophagus, और इसके अंदर if you see, cardiac stomach के अंदर लार्ज जो है फोल्ड्स होते हैं वॉल, वॉल के अंदर।
जस्ट Stomach की वॉल के अंदर जो है फोल्ड्स होते हैं, सेक्यूलेटेड फोल्ड्स होते हैं। और जो पाइलोरिक रीजन है, if you see यहाँ पर आप देखो ये क्या है, ये डिओडिनम रीजन है। तो अब आप देखो कार्डियक स्टमक भी वेल डेवलप्ड है और जो पाइलोरिक रीजन है और फंडस रीजन है वो रिड्यूस्ड है। और यहाँ पर भी आप देखो कि जो ग्लैंड्स होती हैं they are absent in case of marsupials. ठीक है, तो you can say that true stomach is absent, true stomach is absent in case of marsupials. ठीक है, ये देखो ये जो है लार्ज सेक्यूलेटेड फोल्ड्स हैं, ये किसकी जगह आगे फोल्ड्स, ये जो पाइलोरिक पार्ट और फंडस पार्ट की जगह जो है इन फोल्ड्स ने ले। This was about stomach in marsupials. अब we come to after marsupials, if you see we come to stomach of ruminants. Ruminants में क्या आते हैं? रूमिनेंट्स में वो एनिमल्स आते हैं जो कि you know cud chewing animal है। कर्ड च्यूइंग एनिमल्स कौन से होते हैं? जिनको हम कहते हैं ना जो एनिमल्स जुगाली करते हैं उनको कर्ड च्यूइंग एनिमल्स कहते हैं। उसमें क्या क्या आते हैं? उसमें कैटल, शीप, गोट, कैमल इत्यादि ये एनिमल्स आते हैं। और इनका स्टमक जो है बहुत ही कॉम्प्लेक्स टाइप ऑफ स्टमक होता है। It is not simple type, क्योंकि why it is complex? Because it is adapted to extract the maximum nutrients from the plants. इसीलिए स्टमक जो है वो इनका कॉम्प्लेक्स टाइप है। That is why because of the complexity the stomach here if you see it is divided into four chambers. ठीक है, वो चैम्बर्स कौन-कौन से हैं अगर, uh, if, if I show you, first is rumen. एक बार मैं तुम्हें लिख भी देती हूँ। र्यूमेन का दूसरा नाम है पॉन्च। नेक्स्ट is reticulum. इस रेटिकुलम का जो है दूसरा नाम जो है हनीकॉम्ब है, क्योंकि जो इसकी इनर लाइनिंग है ना, जैसे हनीकॉम्ब के ल-, अ, होता है ना, इस तरह से हेक्सागोनल सेल्स होते हैं इस तरह से, तो इसकी भी इनर लाइनिंग रेटिकुलम की हनीकॉम्ब लाइक सेल्स की तरह होती है। थर्ड is omasum. Omasum का जो अगर हम, अ, दूसरा नाम है सॉल्टेरियम, पी साइलेंट है, सॉल्टेरियम। And the last part is abomasum.
एबोमेजम का जो नाम है that is renette. Another thing is that ये जो तीनों फर्स्ट जो ये तीन चैम्बर है ना, फर्स्ट थ्री चैम्बर्स, एक तरह से ये ईसोफेगस की ही मॉडिफिकेशन है। यानी कि मैंने शायद जब ईसोफेगस किया था तो तुम्हें बताया भी था कि ये जो तीनों चैम्बर्स हैं ये ईसोफेगस का ही हिस्सा है एक तरह से लगा लो, या ईसोफेगस ही चैम्बर्स में, तीन चैम्बर्स में मॉडिफाई हो गया। ट्रू स्टमक जो है वो एबोमेजम है, जिसको हमने रेनेट का भी नाम दिया गया। मैं तुम्हें एक बार फिर से अलग-अलग दिखाती हूँ। ये आप देखो, कैन you see, मैंने दोनों तरफ ये देखो, मतलब ये अगर स्टमक जो है, ये काउ का स्टमक दिखा रखा है इन्होंने, एक्चुअली इस तरह से it looks like this, but अगर हम उनको सेपरेट करें तो ये चारों चैम्बर जो है इस तरह से, this is first chamber, this is second, this is third and this is fourth. मैं तुम्हें बाद में दिखाऊंगी करके, ठीक है। अब फर्स्ट चैम्बर की बात करते हैं जो कि येलो कलर का मैंने कलर कर रखा है, this is rumen. Rumen जो है सबसे जो है you can say largest chamber है, और ये वो चैम्बर है जो कि, अ, फूड, जो, अ, जो इसोफेगस से फूड जो है सबसे पहले जो है र्यूमन में एंटर करता है, ठीक है। तो और र्यूमन अगर आप देखो कि जस्ट रेटिकुलम के पास है, but food first enters into the rumen. और र्यूमन के अंदर अगर आप देखोगे ना बहुत सारे, कैन you see, इस तरह से बहुत सारे, अ, अ, फोल्ड्स हैं, क्यों इसका मतलब अंदर से बहुत सारे सेक्यूल्स हैं, सेक्यूलेटेड है, और उसकी लाइनिंग पर इस, इस तरह फोल्ड्स जो कि फोल्ड्स जो हमें बाहर की तरफ भी दिखाई देते हैं। आफ्टर that अगर आप र्यूमन के बाद देखो तो नेक्स्ट जो है ये जो पिंक कलर में है ये that is reticulum. Reticulum जो है अगर आप इसका साइज वाइज देखो तो कंपैरेटिवली स्मॉलर है, और इसके, अ, इनर वाली वॉल लाइनिंग पे जैसे मैंने बताया था हनी कोम्ब लाइक स्ट्रक्चर है। थर्ड जो ब्लू कलर से if you see, अ, ये, ये लाइट ब्लू कलर से, that is omasum, ठीक है, this third part is omasum, ठीक है। ओमेजम आप देखो कि इसके अंदर की जो लाइनिंग होती है ना एकदम इस तरह लीफ लाइक अंदर का हाईली फोल्डेड जो है ये, अ, सैक है, और इसके, अ, जो इनर लाइनिंग है वो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम की बनी हुई है, यानी कि स्क्वैमस एपिथेलियम जो है वो स्ट्रेटिफाइड है, मैनी लेयर्ड है, और, अ, जैसे कि इसोफेगस की जो इनर लाइनिंग होती है। Last one if you see this dark one, this fourth one is abomasum.
यहाँ पे देखो ये जो है this fourth, this is abomasum. ये जो है रेटिकुलर से, मतलब as compare to reticulum it is bigger, but इसके अंदर भी बहुत सारे फोल्ड्स होते हैं, उन फोल्ड्स को बोलते हैं रगी, और जो वॉल है वो कैसी है, ग्लैंडुलर वॉल है, यानी कि डाइजेस्टिव सिक्रीट करने वाली ग्लैंड्स होती हैं। ठीक है, ये तो थे अलग-अलग पार्ट्स। अगर हम मैं आपको इसके फिजियोलॉजी बताऊँ तो तुम्हें पता है कि जो ग्रास ईटिंग एनिमल है इनिशियली क्या करते हैं, वो जो भी ग्रास वगैरह होते हैं या ग्रेन्स वगैरह होते हैं अपने सलाइवा के साथ मिक्स करते हैं और वो स्वेलो कर लेते हैं। स्वेलो करके कहाँ आते हैं, यहाँ पर, किसमें, र्यूमन में आते हैं। र्यूमन में जो है बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं जिसको कहते हैं र्यूमिनोकोकस। ठीक है, ये bacteria if you see they release certain enzymes जिनको हम सेलुलेज या इस तरह के एंजाइम्स बोल, हो, बोलते हैं। वो एंजाइम्स जो हैं वो रेमिनोकोकस का जो सिक्रीशन है वो उस फूड के साथ मिक्स हो जाता है। उसके बाद the food is move to next chamber that is reticulum. ठीक है, या फिर इसमें आप देखो इस चैम्बर में जो है फूड जो है मूव किया जाता है रेटिकुलम में, और रेटिकुलम से if you see the food, यहाँ पर क्या होता है कि here the food is converted into curd. आगे समझ में, now the food जो, जो र्यूमिनोकोकस के सिक्रेशन का मिक्स होके जब फूड रेटिकुलम में आता है तो जो उस वक्त जो फूड की सिचुएशन या फॉर्म होता है उसको हम कहते हैं कर्ड। अब क्या होता है, ये जो कर्ड जो है रीगर्जिटेट करती है। रीगर्जिटेट का मतलब क्या होता है, वापस स्टमक से माउथ में जब फूड उल्टी डायरेक्शन में जब इस को फूड के जाने को कहते हैं रीगर्जिटेट, यानी कि वापस मुंह में आती है। तो कर्ड से जो कर्ड जो है रीगर्जिटेट करके कहाँ आएगी, अगेन माउथ में आएगी, और वहाँ पर एनिमल जो है कंटिन्यूसली उसको च्यू करता है, थॉरली च्यू करता रहता है जब तक फूड जो है फाइनली एकदम फाइन पार्टिकल्स में ना कन्वर्ट हो जाए। उसके बाद if you see food is again swallowed, food again फिर से स्वेलो होता है। अब वो यहाँ जाने के बजाय कहाँ जाएगा, ओमेजम में जाएगा, यानी कि इस चैम्बर में जो है फूड जाएगा। और ओमेजम में फूड की क्या होती है, ओमेजम पार्ट में फूड की चर्निंग होती है। चर्निंग का मतलब थॉरली जो है फूड को उसकी मस्कुलर वॉल्स से मिक्स करते हैं, जो भी कंटेंट थे उसके फूड को further you can say break down of occur in the third chamber that is omasum part. और ओमेजम के बाद if you see now food comes in the fourth chamber that is abomasum part, जहां पर जो है गैस्ट्रिक जूस भी सिक्रीट करता है स्टमक, और that gastric juice is mixed with the जो भी उस स्टेज में फूड होता है उस स्टेज में उसके साथ मिक्स कर दिया जाता है, यानी कि अब जो है केमिकल डाइजेशन शुरू हो जाता है फूड का। करेक्ट। तो एक बार मैं फिर से आपको बताऊँगी र्यूमन में क्या होता है। र्यूमन में फूड को जो है र्यूमिनोकोकस के ruminococcus bacteria, food is subjected to ruminococcus bacteria, ठीक है। उसके बाद food comes to reticulum, reticulum में the food is converted into curd. उसके बाद फूड क्या होता है, रीगर्जिटेट होता है, ठीक है। उसके बाद वापस माउथ से आप फूड किसमें आएगा, ओमेजम में आएगा, और ओमेजम में फूड की क्या होती है, चर्निंग होती है। उसके बाद जो है एब ओमेजम में फूड आएगा, और एब ओमेजम में क्या होगा, फूड अब जो है केमिकल डाइजेशन होता है। आ गया था फंक्शन तुम्हें समझ में अलग अलग चैम्बर्स का। Okay, this was about the stomach of ruminants, ठीक है। अब हम थोड़े से स्पेसिफिक कुछ करते हैं एनिमल्स के बारे में, जैसे स्टमक ऑफ कैमल्स, ठीक है। अब कैमल्स में क्या होता है, if you see, जो ओमेजम पार्ट है, यानी जो थर्ड चैम्बर है वो एब्सेंट होता है, और बाकी जो है तीनों के चैम्बर्स, तीनों चैम्बर्स होते हैं। मैं एक बार आपको डायग्राम दिखाती हूँ, ये आप देखो, can you see, ये जो है कैमल का स्टमक है, इसमें जो है र्यूमन और रेटिकुलम पार्ट जो है, र्यूमन एंड रेटिकुलम पार्ट जो है, they have cells known as water cells, और ये क्या करते हैं, मेटाबॉलिक वाटर को स्टोर करते हैं, यानी कि एक्चुअल डाइजेशन किसमें होता है, एब ओमेजम में ही होता है, ओमेजम जो है वो एब्सेंट होता है, ठीक है। Same way if you see, then this was about, okay. Now after camel if we talk about stomach of blood sucking bat, blood sucking bat में अगर हम uh, यानी कि इस तरह के बैट्स को क्या बोलेंगे, सैंग्विवोरस बैट, ठीक है। यहाँ पर अगर कार्डियक स्टमक जो होता है वो एकदम पाउच लाइक नहीं होता, वो स्लेंडर होता है, एक बैग लाइक स्ट्रक्चर ना होकर स्लेंडर होता है, और ए, और ये जो उसके अंदर जो है that stomach is lined by squamous epithelium.
So that it can it can protect the uh, this epithelium can protect the stomach from mechanical injuries. ठीक है, इसी तरह there is stomach of whale या stomach of whales you can see. Stomach of whales में if you see what happens is in case of, ये डायग्राम भी है हमारे पास, I'll just show you. ये देखो, can you see stomach of whale. इसमें इस यहाँ पर जो स्टमक पार्ट है हमने उसको एक तरह से फोर स्टमक कहा गया है, क्योंकि यहाँ पे स्टमक के तीन पार्ट होते हैं। First part is fore stomach, ठीक है, second part is main stomach and third part is pyloric stomach. यानी कि स्टमक ऑफ वेल जो है उसके भी थ्री चैम्बर्स होते हैं। फोर स्टमक में आप देखो कि ये एक तरह से क्रॉप लाइक होता है, जैसे उसमें होते हैं ना क्रॉप बर्ड्स में इसोफेगस जो क्रॉप में मॉडिफाइड है, यहाँ पे स्टमक जो है आप देखो क्रॉप में it is almost crop like, और इनर लाइनिंग भी यहाँ पे क्या है, स्क्वैमस एपिथेलियम की है। इनर लाइनिंग स्क्वैमस एपिथेलियम की किस लिए है, so that it can protect. ठीक है, यहाँ पर भी if you see it has stones, जैसे बर्ड्स के गिजर्ड में स्टोन थे वैसे ही वेल के भी फोर स्टमक में स्टोन्स होते हैं for crushing of the food और breaking down of food, because whale के जो है वेल डिफाइंड टीथ नहीं होते हैं। मेन पार्ट स्टमक का क्या है, ये वाला हिस्सा है जिसको इन्होंने मेन स्टमक बोला है, और इस मेन स्टमक में फोल्ड्स होते हैं और गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती हैं जो कि गैस, गैस्ट्रिक जूसेस सिक्रीट करती है। पाइलोरिक स्टमक आप देखो it is nothing but एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जो कि स्टमक को डिओडिनम के साथ या स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ जोड़ता है। यहाँ पर भी कुछ ग्लैंड्स होती है पाइलोरिक स्टमक में भी। ठीक है, this was all about little variations in mammal. I hope it is clear to you. This is all for today as far as anatomy of stomach is concerned.